हेलो, जय हिंद, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम जनरल साइंस के top 22 very very important question discuss करने वाले हैं। अगर आपका आने वाला कोई सा भी एग्ज़ाम है, चाहे आपके एग्ज़ाम आर्मी का है, एसएससी है, रेलवे है, या फिर आप किसी स्टेट लेवल एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, तो इन 22 क्वेश्चंस के आंसर आप सभी को पता होने चाहिए। सभी प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड रहेंगे। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, स्टार्ट करने से पहले कल की क्लास में ये वाला क्वेश्चन होमवर्क के लिए दिया था, तो लगभग सभी विद्यार्थियों ने इसका आंसर बिल्कुल सही दिया है। क्वेश्चन है, जूलॉजिकल गार्डन किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर जिन्होंने भी कल पश्चिम बंगाल आंसर दिया था उनका आंसर करेक्ट होगा। तो देखिएगा, आज की प्रश्नों की संख्या 22 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ 20 क्वेश्चन राइट करने का। इन 22 क्वेश्चंस के बाद आपको एक प्रश्न आज फिर से होमवर्क के लिए दिया जाएगा। पहला क्वेश्चन है, पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? ऑप्शन आपके सामने है, किडनी, हृदय, यकृत या फिर आंत। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी रहेगा। अगर आपने ऑप्शन सी को आंसर दिया है यकृत यानी कि लीवर, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड, बल का एसआई मात्रा क्या है? जूल, न्यूटन, विभव या फिर वेबर। राइट आंसर मैच करेंगे। अगर आपने ऑप्शन बी को दिया है न्यूटन, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? ऑप्शन है ऊर्जा संरक्षण का नियम, जड़त्व का नियम, संवेग संरक्षण का नियम या फिर आर्किमिडीज का सिद्धांत। आंसर मैच कीजिएगा। राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन बी को दिया है जड़त्व का नियम, आपका आंसर करेक्ट होगा। न्यूटन की गति का प्रथम नियम जड़त्व का नियम भी कहलाता है। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है स्क्रीन पर। 20 हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगे कौन सी तरंगे कहते हैं? ऑप्शन है पराश्रव्य तरंगे, श्रव्य तरंगे, अवश्रव्य तरंगे या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर अगर आपने ऑप्शन सी को आंसर दिया है अवश्रव्य तरंगे, आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के मध्य न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? आंसर मैच कीजिएगा। अगर आपने ऑप्शन सी को आंसर दिया है सत्रह मीटर, आपका करेक्ट होगा। और इन 22 क्वेश्चन के कंप्लीट होने के बाद आप सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में भी चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रकाश का वेग अधिकतम कहाँ होता है?
बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, प्रकाश का वेग अधिकतम निर्वात में होता है। अगर आपने ऑप्शन सी को आंसर किया है, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके सामने, किस रंग का प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है? लाल रंग, हरा रंग, नीला रंग या फिर बैंगनी रंग। प्रकीर्णन यानी कि कौन सा रंग सबसे अधिक विस्तृत होता है, सबसे अधिक फैलता है? तो ध्यान रखिएगा, बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, इसके कारण जो बैंगनी रंग है वो सबसे कम प्रकीर्णन हो, उसका प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है और सबसे कम होता है लाल रंग का प्रकीर्णन। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके सामने एट स्क्रीन पर, वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाला यंत्र कौन सा है? ऑप्शन है हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, एनीमोमीटर या फिर अल्टीमीटर। सही जवाब रहेगा ऑप्शन बी, हाइग्रोमीटर से वायुमंडल की आर्द्रता मापी जाती है। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, किसके द्वारा भाप इंजन का आविष्कार किया गया? ऑप्शन है टोरिसेली, एडिसन, रुडोल्फ डीजल या फिर जेम्स वाट। तो भाप इंजन का आविष्कार जेम्स वाट ने किया था। ऑप्शन इसका डी करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस, टांका किन धातुओं का मिश्रण है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर जल्दी से देंगे। ऑप्शन बोलते हैं निकेल तथा तांबा, टीन तथा सीसा, तांबा तथा जिंक या फिर लोहा तथा मैग्नीशियम। सही जवाब मैच करेंगे, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। टांका जो है तीन तथा सीसे का मिश्रण है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, हाइड्रोजन के कुल समस्थानिक की संख्या कितनी है? ऑप्शन आपके सामने है, किसी भी प्रश्न के लिए आपको ज़्यादा समय चाहिए तो सेशन को ज़रूर रोकिएगा। आंसर मैच करेंगे, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या तीन है। क्वेश्चन नंबर बारह, लोहे में जंग लगना कौन सा परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, विद्युत अपघटन, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब रहेगा ऑप्शन ए, लोहे में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है। क्वेश्चन नंबर तेरह, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, न्यूट्रॉन की खोज किसने की है? आंसर मैच करेंगे, ऑप्शन बी को आंसर दे रहे हो अगर आप सभी चैडविक, आपका आंसर राइट होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह डिस्कस करेंगे आपके सामने, बीटा किरणें किस प्रकार की किरणें हैं?
धन आवेशित किरणें, ऋण आवेशित किरणें, उदासीन किरणें या इनमें से कोई नहीं। तो बीटा किरणों की बात करेंगे तो देखिएगा जो बीटा किरणें होती हैं यह ऋण आवेशित किरणें होती हैं, ऑप्शन बी करेक्ट होता है। इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है आपके सामने, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? अवकरण, ऑक्सीकरण, ऊर्ध्वपातन, संघनन। क्या आंसर करोगे? ऑप्शन बी आंसर करना है सभी को। इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति ऑक्सीकरण कहलाती है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति अवकरण कहलाती है। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह है, खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है फार्मिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, बेंजोइक अम्ल। आंसर मैच कीजिएगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। खाद्य पदार्थों के संरक्षण के लिए बेंजोइक एसिड का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, अगर क्वेश्चंस का लेवल पसंद आ रहा है, क्वेश्चंस आपको अच्छे लग रहे हैं तो सेशन को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। डेली शाम को सात बजे हमारी क्विज होती है, डेली शाम को सात बजे आपको अटेंड करना है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, गैसों के विसरण का नियम किसने प्रतिपादित किया? सही जवाब क्या रहेगा? ऑप्शन बी रहेगा, ग्राहम ने गैसों के विसरण का नियम प्रतिपादित किया था। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर है आपके सामने अठारह, उत्प्रेरक की खोज किसने की? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, सभी का आंसर सही आना चाहिए। उत्प्रेरक की खोज किसने की? क्या आंसर करोगे? ऑप्शन ए आंसर करना है, उत्प्रेरक की खोज की है बर्जीलियस ने। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस डिस्कस करेंगे, किस गैस का लोकप्रिय उपनाम शुष्क बर्फ है? किस गैस का लोकप्रिय उपनाम शुष्क बर्फ है? ऑप्शन है कार्बन मोनोऑक्साइड, हीलियम, मीथेन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। तो आंसर मैच करेंगे। अगर आपने इसका आंसर ऑप्शन डी दिया है, कार्बन डाइऑक्साइड आपका करेक्ट आंसर होगा। CO2 का लोकप्रिय उपनाम है शुष्क बर्फ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपके सामने स्क्रीन पर, संपीड़ित प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव कौन सा है? ऑप्शन है ब्यूटेन, प्रोपेन, एथेन या फिर मीथेन। जल्दी से इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी कि सीएनजी है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। बिल्कुल करेक्ट आंसर जिन्होंने ऑप्शन डी को दिया है मीथेन, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपके सामने, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था?
ऑप्शन है आपके सामने डोबेराइनर, मॉसले, मेंडलीफ या फिर Newlands. Question very very important है, बहुत सारे एग्जामों में क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है। answer मैच कीजिएगा। अगर आपने ऑप्शन सी को answer दिया है मेंडलीफ, आपका answer बिल्कुल राइट होगा इस प्रश्न का। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 है और आज का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए भी मिलेगा, तो होमवर्क भी लेकर जाना है। इस क्वेश्चन का answer देंगे, अर्जेंटाइट किस धातु का अयस्क है? ऑप्शन है लोहा, चांदी, तांबा तथा जस्ता। जल्दी से answer दीजिएगा और answer मैच करेंगे। अगर आपने इस प्रश्न का ऑप्शन बी answer दिया है चांदी, आपका answer बिल्कुल करेक्ट होगा। अर्जेंटाइट जो है यह चांदी का अयस्क है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके top 22 very very important question complete होते हैं। बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा और आज के इन 22 प्रश्नों में आपका स्कोर कितना था। ये वाला प्रश्न होमवर्क का है, इसका answer कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। कल की क्लास में हम इस प्रश्न को डिस्कस करेंगे। मतदान में प्रयुक्त स्याही में क्या होता है जो उसे बहुत दिनों तक बरकरार रखता है? ऑप्शन है silver iodide, ferric oxide, silver nitrate या फिर सल्फ्यूरिक अम्ल। इसका answer कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो ये थे आपके top 22 very very important question. बताइएगा सेशन कैसा लगा, इन 22 प्रश्नों में आपका स्कोर कितना है। मिलते हैं कल किसी और अच्छे क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।